Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपको turpai karna सिखाऊंगी, जो कि turpai करने का सही तरीका है। सो फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा जिससे आपको समझ में आए कि turpai कैसे की जाती है। ये हमारा फैब्रिक है। मोस्टली सूट, Blouse, इन सब पे हमें turpai करने की बहुत ज़रूरत पड़ती है और ये ये बहुत ज़रूरी है आना। सिलाई की क्लास के लिए ये बहुत ज़रूरी है। अगर हम सिलाई सीख रहे हैं तो ये करना बहुत ज़रूरी होता है। कपड़े को हमने फोल्ड कर दिया है। उसके बाद एक सुई में हम धागे को पिरो लेते हैं। धागा हमारा सिंगल ही होना चाहिए और इसका जो एक सिरा है उस पर हम नॉट लगा देंगे छोटी सी, और जो दूसरा सिरा है वो छोटा रहना चाहिए। देख सकते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद जो हमारा फैब्रिक है, जो कपड़ा है, उसे हमने फोल्ड कर दिया है जहां हमें turpai करनी होती है। उसके बाद देख सकते हैं फ्रेंड्स, पहले हमें सुई को कपड़े के अंदर डालकर धागे को बाहर निकालना है और इसको हमें एक नॉट जैसा बांध देना है ताकि ये दोबारा खुले नहीं यहाँ से। अब देखते जाइएगा ध्यान से। नीचे वाले कपड़े का एक सूता सिर्फ सुई के अंदर होना चाहिए और इसके ऊपर वाले को फिर उसमें सुई डालकर बाहर की तरफ निकालनी है। देखिएगा फ्रेंड्स, आपके समझ में आ जाएगा। बहुत इजी तरीका है करने का, इसलिए मैंने आपको अलग-अलग कलर के धागे से बता अलग कलर के धागे से बताया है। वाइट कलर का फैब्रिक लिया है ताकि आपको समझ में आए। और जितना हम आगे बढ़ते चले जाएंगे, देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से ये और ये आगे का हिस्सा है। अगर वाइट कलर के धागे से हम करते हैं तो ये आपको सिलाई बिल्कुल नहीं दिखेगी। इसी तरीके से हमें आगे बढ़ते चले जाना है। सिर्फ एक सूत लेना है नीचे का और एक ऊपर का।
देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से कुछ इस तरीके से ये दिखता है और आगे वाला जो आगे वाला जो भाग है वो इस तरीके से आएगा। आपको दिख रहा होगा साफ। तो ये turpai karne ka सही तरीका है। ओके फ्रेंड्स, आज मैंने आपको turpai karne ka सही तरीका बताया है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। खुश रहिएगा और स्वस्थ रहिएगा। Thank you.